एक प्यार इसी मुस्करहट के साथ आपका न्यू व्लॉग में स्वागत है और गाईज आज किचन का व्लॉग है क्योंकि चिमनी न बहुत गंदी हो रही है तो मैं सोच रही हूँ उसको काफी दिनों से सोच रही थी कि साफ कर लो तो साफ कर लो तो आज में उसे क्लीन करूंगी देखो महनत का तो काम है सब ये सोच ने हैं कि यूटूब पे करती क्या है वीडियो बनाती रहती है वीडियो डालती रहती है अरे दो दो चैनल है दोनों चैनल को मेंटें करना और दोनों भई मोनोटाइस भी हो चुके हैं तो महनत तो लगती है यदि कोई कुछ करते हैं तो और अब देखो गाईज यह में चिमनी कैसी हो रही है और मैं गेवाल आपको बैक कैमरा ही दिखाऊंगे और जो कोई नियो आरे ने चैनल पे तो चैनल को लाइक करें सब्सक्र चैनल कि गंड़ूंगे इसको भी खुल देखो ऐसे करके यह खुल जाता है और इसकर के जईसे यह हो गया ना इसको मैं सिंक में डाल दूंगे और सिंक में सिंक ये मैंने यसे कैप लगा ले तो इसमें गरम पानी डालूंगी बिद्ध को शुल दूसरी डाल रहा है ऐसे ही दूसरा निकाल लेती हूँ और जो कैटल में पानी गरम करने के लिए रख देती हूँ तेज गरम पानी होना चाहिए देखो ये कैटल में पानी गरम करने के लिए रख दिया है ऐसे दो तीन कैटल डालूँगी प्रिल डालूँगी और इसको फिर और ये फिर दूसरा भी निकाल लेती हूँ गाइस गिर गया अब एक हाथ में कैमरा पकड़ा है और दूसरे में तब फिर तो गिरेगा ही ना चलो कोई बात नहीं ना देखिए अब इसमें में गरम पानी डालूँगी और इसमें फिर प्रिल भी डालूँगी आपको दिखाऊंगी पानी वो बन गया है अब इसे लेके चलेंगे पानी को और ऐसे करके इसको ऊपर-उपर से ऐसे डालेंगे गश आ है यहरो देखो अभी चुपने लगा जा हम थीज पानी आसे डालते रहे देखो इस तरीके उसए हैा और पानी निकलेगा भी नहीं my guys पानी निकलेगा प्र30 ओर उपर से बार लेती हूं मै guys दे rhythmए इस तरसे इतना पानी मैंने तीन वो डाल दिये हैं, तीन गैटल डाली हैं, बहुत तेज गरम, और देखो यह छुटने भी लगा है, इस तरीके से, और गाइस मैंने ऐसे छोटे छोटे पीस हैं, कपड़े के निकाल ली, ऐसे, काट काट के देखो, ऐसे करके, ऐसे, और इस तरहे के ऐसे भीगो भीगो के देखो, ऐसे भीगो एंगे इसको और फिर ऐसे ले जैसे कि ये बिल्कुल साफ हो जाता है बिल्कुल साफ देखो, मैं आपको ऐसे करके भी दिखाऊंगी, क्योंकि ये मिरर है, गलास का है ये ये गलास का है इसमें, मैं भी दिखाए, देखो, ऐसे करके साफ करती हूं, और जो, मतलब साफ कपड़ा भी रखो साथ में, और एक सूका, जो कपड़े तो बचे होते हैं, कोटन के उन्हें रख लेनी चाहिए, संभाल के, ऐसे करके, मतलब ज्यादे लगेगा आदा पोना घंटा, इसको भ गरम पानी लेकर गरम पानी में, और प्रिल डाल दिया, ऐसे, इस तरीके से, और साल में एक बार हम फिर उसे भी बुला लेते हैं, वो जो अंदर से और कर देता है, मोटर बोटर, और जो बीच में हैं, जैसे साल वर के अंदर, तो हम साफ कर लेते हैं, देखो, इस तरह से चिकट निकल रही है, यह चिकनाई निकलती है, यह रहा, ऐसे करके, फिर अभी बार और लगा देते, बाद में सूखे कपड़े से कर देंगे, और ऐसी ही हाँ, ऐसे भी, इस तरीके से, और इधर भी, और जैसे जो अंदर है न, मैंने न, स्टेंड में रखा हुआ है, गाइस कैमरा, आपको दिखाने के लिए, अंदर इतना नहीं होता साफ करने, बस जो यह किनारी न, ऐसे, बस यह करनी पड़ती है, या वो जो मैंने आपको दिखाया, स्टील का, जो पानी में, गरम पानी में है, वो इसके जो फिल्टर्स हैं, या उसके जो जाली है, वो साफ करनी हो जाता है, देखो गाइस, यह तो उपर से तो मैंने साफ कर लिया, सारी, और ऐसी ही यह साफ हो गई है, इसके शीशेवी शीवी चमग गई है, लाइट भी हो गई है, और अब करूंगी मैं वो, मैं यह जाली, और यह जाली जैसे गरम पानी तो इसको ऐसे ऐसे करके, इस इलका जूना ले लो, या ब्रश ले लो, ब्रश भी रखा हुआ है मैंने, बच्चुरे तो ब्रशी गायब कर दिया गाइस, अब एक ब्रश और लेके आती हूँ मैं, और गाई जो ब्रश हो गया है, सोच रहे हैं कि उसका बिल किस पर फाड़ा जाए, क्योंकि देखो ऐसे अब मैं और ब्रश लेके आगी हूँ, और हमारे हाँ तो इंडिया में ऐसा होता है, यदि तुमारा ब्रश खराब हो गया है ना, और मतलब ठीद के लाएक नहीं रहा है, तो उसको फिर सखाई के काम आते हैं, इंडिया में आप मतलब वो जरू जले, जुगार चलता है, य इसी में सही है ये, और इसका हम ब्रश खोने का जो है, बिल फाड़ते हैं, मेड पे, क्योंकि उस नहीं कहीं रख दिया होगा, और कौन रखेगा है ना, और कोई थोड़ी आ रहा है, और थोड़ी कोई काम कर रहा है, इस तरीके से अंगरम पानी भी है, फिर इसको ऐसे, इ देखो, आपको कड़के दिखा रही हो, इस सोचेंगे कुछ काम नहीं कर रही, काम तो बहुत हो जाता है, और इसमें और प्रिल डाल देंगे हम, और पैल बज गई गाई, इसको यह आ भी गया है, गेट खोल के आती हूँ, और गाईस देखें, यह बिलकुल साफ हो गई है मेरे को ना दोनों को साफ करने के लिए ना आदा घंटा लग गया इनको, देखिए, इसको फिर मैं आपको लगा के भी दिखाऊंगी, और गाईस देखो, यह साफ हो गई है, दोनों जाली कर ली है, अब इने मैं लगाती हूँ, देखो, इसको ऐसी करना परता है, देखो, पूर लग गई ना, बिल्को सही लग गई है, देखिए, अब दूसरी में लगाने की कोशिश करते हूँ, इसको ऐसे बस कर देते हैं, तो यह लॉक लग जाता है, अब देखो, बिल्को साफ हो गई ना यह, पर देखो, महनत तो बहुत लगी है, मुझे इसमें अब यह सूप जाएगा, इसा चलाओंगी ना, अब आज सूप हो चलाओंगे, अपना अब आप सूप जाएगा, देखो, इसको कितनी साफ लग रही है, यह, इतनी साफ लग रही है ना, देखो, पर गैस वेस गंदी होगी यह भी में चाहिए रहा है समय लग गया दीखा इसका बडालग मनातेंग ऊपसी में करते हो जाए प्यारे प्यारे व्लोग लाती रहूंगी मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेयर करें रादे रादे जैस्रीकिष्णा